दो तीन बातों को ध्यान से सुन लें। अगर आप इसमें खरे नहीं उतरते हो तो पूरी वीडियो देखकर अपना समय बर्बाद ना करें, कोई और काम में अपने टाइम को इन्वेस्ट करें आप। सबसे पहला है, अगर आपकी एज 40 प्लस हो चुकी है आपको यह वीडियो नहीं देखना है, पहली बात। दूसरी बात, अगर आपने बीएड नहीं किया है तो भी इस वीडियो को देखने की आपको ज़रूरत नहीं है। बीएड जिन्होंने नहीं किया यानी कि बैचलर इन एजुकेशन, तो भी वो इस वीडियो को ना देखें, वापस चले जाएं। एक और बात याद रखिए, कम से कम देखिए ये प्रेफरेंस वाली बात है, अगर आपने कहीं दो साल पढ़ाया है तो आपके लिए फ़ायदा होगा यहाँ पे। अब प्रेफरेंस का क्या मतलब होता है कि अगर आपने किसी स्कूल में दो साल तक अपनी सर्विस दी है, वहाँ पे पढ़ाया है और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास है तो प्रेफरेंस देंगे। ज़रूरी नहीं कि आप कहीं पढ़ाओ तभी आप यहाँ पे काम कर सकते हो। तो ये छोटी-छोटी बातें थी। अब आता हूँ मैं मुद्दे पे। नमस्कार, मेरा नाम है Mithun Singh और आप ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ जुड़े हो जहाँ पे बिल्कुल ऑथेंटिक और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दी जाती है आपको। सबसे पहले मुझे पता है आप लोगों के सवाल, जी हाँ मुझे पता है आप क्या-क्या चीज़ें पूछोगे। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हो लेकिन आपके मन में सवाल आते हैं। मुझे बहुत सारा मेल आता है तो लोगों के सवाल आते हैं, EMRS का एग्ज़ाम कब होगा, जिन लोगों ने फॉर्म भर दिया है। देखिए इसका जवाब सिर्फ एक ही इंसान दे सकता है और उसका नाम है शिक्षा मंत्री। जी हाँ, शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान डिसाइड करेंगे कि EMRS का एग्ज़ाम कब लिया जाएगा। बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स को मैंने पढ़ा, कुछ पे वीडियो बनाई, लेकिन मामला जो है जीरो पे अटक चुका है। एग्ज़ाम कब होगा धर्मेंद्र प्रधान जी को संज्ञान लेना चाहिए। अगर आप ट्विटर पे कंपेनिंग करना चाहते हो तो करिए और उन्हें ईमेल वगैरह भी लिखिए। ट्विटर पे तो आराम से जाकर के आप उन्हें टैग करके पूछ सकते हो कि क्यों नहीं EMRS का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। पूरी ईमानदारी से मैंने आपको बातें बताने की कोशिश करी है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। कमेंट बॉक्स में आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम चैनल का लिंक है, जुड़ जाइए। अब टेलीग्राम पे क्यों जुड़ना जरूरी है, आपको ये पीडीएफ फ्री में वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। कस्तूरबा गांधी की जो पीडीएफ्स है वो भी मिल जाएगी आपको, या फिर आप अगर डायरेक्ट सर्च करते हो Mithun Singh टेलीग्राम चैनल पे आप हमारे साथ ऐड हो जाओगे, जुड़ जाओगे, हमारे परिवार में शामिल हो जाओगे। चलिए आगे की बात करें, यहाँ से देखिए कौन-कौन सी पोस्ट आई हुई है। अगर आप इनमें से नहीं हो, आपको पूरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, your time is very important. तो चलिए, पहला जो है गेस्ट टीचर है, यानी कि यह कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है। सबसे पहली बात, कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी नहीं है। आप वापस जा सकते हो अगर आपको बिल्कुल परमानेंट ही वैकेंसी चाहिए। कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी के लिए आप जो है पूरी वीडियो देख सकते हैं।
देखिए, सबसे पहली बात है, गेस्ट टीचर जो है लाइफ साइंस के लिए आई हुई है, वन पोस्ट है, पीजीटी प्लस बीएड होना चाहिए तब आप अप्लाई कर सकते हो। अगला जो है वो है ज्योग्राफी के लिए, अगर आपने पीजीटी कर रखा है यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है और बीएड भी है तो आप यहाँ पे आ सकते हो। अगला जो पोस्ट है वो है केमिस्ट्री के लिए, अगर आपने पीएच यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन केमिस्ट्री में कर रखी है और बीएड आप हैं तो आप यहाँ पे पढ़ा सकते हो पीजीटी टीचर के लिए। अगला जो है वो है संथाली। जी हाँ, संथाली लैंग्वेज से अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, बीएड का कोर्स कर रखा है तो आप यहाँ पे मोस्ट वेलकम है। अगला जो है बंगाली टीचर के लिए, अगर आपने टीजीटी आई मीन जो टीजीटी पोस्ट के लिए है, अगर आपने ग्रेजुएशन बंगाली से की है और आपने बीएड कर रखा है, आइए आपका स्वागत है यहाँ पे। अगला जो पोस्ट है वो है इंग्लिश की, अगर आपने बीए कर रखा है, bachelor of arts in English, तो आप यहाँ पे काम कर सकते हो। सिर्फ बीएड की डिग्री की ज़रूरत है, सीटेट पास होना ज़रूरी नहीं है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे हिस्ट्री की, तो अगर आपने जो ग्रेजुएशन है वो हिस्ट्री से की और बीएड किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बातें थी और ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म जिसे आपको भरकर भेजना है। टेलीग्राम पे मैं इसे अभी तुरंत ही अपलोड कर दूंगा वीडियो के रिलीज होने के जस्ट बाद। देखिए ये रहा पोस्ट, जी हाँ, ये देख सकते हैं Eklavya MODEL SCHOOL की जो पोस्ट है यहाँ पे आपको भेजनी है। यहाँ से आप देख सकते हो विलेज वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है, चाहे तो मैं आप बंद कर देता हूँ, स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। यहाँ पे देखिए एक मैं इंग्लिश का वर्ड आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। देखिए इंग्लिश कैसे अच्छा करें, बहुत सारे लोग पूछते हैं ना, तो जब भी आप कुछ पढ़ो ना, कुछ नया सीखने की कोशिश करो, हैबिट बनाओ नए नए वर्ड। तो देखो यहाँ पे आपको दिखेगा रिम्यूनरेशन, मतलब कि पारिश्रमिक। मैं एक बार लिख देता हूँ हिंदी में ताकि आप लोग जो है याद रखें। यानी कि जो हायर करता है ना लोगों को, उन्हें जो मिलती है वेज मिलती है। देखो एक्चुअली ये वेज ही है जहाँ पे घंटे के हिसाब से पैसे आपको दिए जाएंगे, यानी कि बारह हज़ार रुपये से ज़्यादा सैलरी आपको नहीं दी जाएगी। याद रखिएगा, एक साल का पीरियड होगा, यानी आप एक साल तक पढ़ाओगे, बिल्कुल प्योरली टेम्परेरी बेसिस पे आपको हायर किया जाएगा। तो ये बातें थी। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आइए और टेलीग्राम पे भी जुड़ जाइए। और अगर कोई डाउट है आपका जो स्पेशली पूछना चाहते हो, at the rate I Mithun Singh, जी हाँ, जाके आप सर्च कर सकते हो। कहाँ पे? इंस्टाग्राम पे I at the rate I Mithun Singh without any space, आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। तो फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing.